हरे कृष्णा। इस वीडियो में हम शुरू करेंगे पहले अध्याय के ग्यारहवें श्लोक से। ये जो दिख रहा है ये वैसे दसवां है। पिछले श्लोक में दुर्योधन ने भीष्म पितामह को खुश करने के लिए ये बोला कि हमारी शक्ति अपरिमेय है और हम सब पितामह द्वारा भली भांति संरक्षित हैं। अगले श्लोक में वो उसी बात को कंटिन्यू कर रहा है कि अतएव सैन्य व्यूह में अपने अपने मोर्चों पर खड़े रहकर आप सभी भीष्म पितामह को पूरी पूरी सहायता दें। देखिए, भगवद गीता का हर श्लोक हमें कुछ ना कुछ शिक्षा देता है। यहाँ पर भी देखा जाए तो हमें ये शिक्षा मिल रही है कि दुर्योधन क्या कर रहा है, व्हाट इज़ ट्राइंग, वो भीष्म पितामह को प्रसन्न कर रहा है। तो ये भी एक अच्छी स्ट्रैटेजी है कि जो आपका मोस्ट पावरफुल वॉरियर है, आपका प्रमुख योद्धा है, जैसे अगर आप एक बिजनेस कर रहे हैं तो जो आपकी टीम का मेन पर्सन है, सेनापति है, उसको थोड़ा सा प्रेज करके रखिए और उसको प्रोटेक्ट भी करना है। बोल रहा है कि चारों तरफ से आप सभी भीष्म पितामह को पूरी पूरी सहायता दें। यानी कि हमें ये देखना है कि जो हमारा मेन पॉइंट है, चलो पर्सन ना हो, सपोज आपके बिजनेस में मान लेते हैं दस अलग अलग एरियाज हैं, उनमें से जो सबसे इंपॉर्टेंट एरिया है उसको प्रोटेक्ट रखने की कोशिश करें। जो मेन चीज़ है, एक मेन चीज़ तो होगी ना लाइफ में सबकी। वैसे तो सबसे मेन मेरे को तो लगता है हेल्थ है, उस हेल्थ को प्रोटेक्ट करना जरूरी है, लेकिन चलो हम सब्जेक्ट से भटकेंगे नहीं। तो यहाँ पर जो दुर्योधन कोशिश कर रहे हैं, वैसे हमें भी अपने जीवन में कोशिश करनी चाहिए कि जो एक मेन पॉइंट है उसको प्रोटेक्ट करें। बारहवें श्लोक में नेचुरली अब वो खुश हो गए भीष्म पितामह, तो बारहवें श्लोक में बताया जा रहा है, तब कुरु वंश के वयोवृद्ध, वयोवृद्ध शब्द कई बार मेरे मुंह से भी सुनेंगे, वयोवृद्ध माने जो लाइफ में ओल्ड एज के लोग हैं, वयोवृद्ध, ओल्ड एज एक्सपीरियंस लोग। सो तब कुरु वंश के वयोवृद्ध परम प्रतापी एवं वृद्ध, यहाँ पर वृद्ध शब्द आ भी गया, पितामह ने, भीष्म की बात हो रही है, सिंह गर्जना किसी ध्वनि करने वाले अपने शंख को उच्च स्वर से बजाया, जिससे दुर्योधन को हर्ष हुआ। अब नेचुरली फिर उन्होंने भी, अब दुर्योधन प्रेज कर रहा है, ऐसा होता है ना, एक आदमी आपकी प्रशंसा करेगा तो आप उसकी प्रशंसा करेंगे, ये तो होता ही है। आप किसी को क्रिटिसाइज़ करेंगे वो आपको क्रिटिसाइज़ करेगा, तो उल्टा दोनों का क्रिटिसिज्म हो जाता है। खैर फिलहाल यहाँ पर जो बात आई सामने वो ये कि दुर्योधन ने भीष्म पितामह की प्रेज की, तो फिर उन्होंने भी अपना शंख बजाकर जो है एक तरह से ये इंडिकेशन दिया कि yes I am ready to fight. अब जब भीष्म पितामह ने बजाया तो ऐसा वर्णन है कि उसके पश्चात शंख, नगाड़े, बिगुल, तुरही और सींग सहसा एक साथ बज उठे और इसका एक अत्यंत कोलाहपूर्ण स्वर्ण हुआ, यानी बहुत शोर सा एक ध्वनि लार्ज स्केल की हुई। आप में से जो पहली बार भगवद गीता पढ़ रहे हैं वो सोच रहे होंगे भगवान कृष्ण और अर्जुन का जो संवाद था वो कहाँ रह गया।
तो यहाँ पर पॉइंट ये है कि अभी ये जो भगवद गीता है ये Mahabharat के समय हुई, तो कहीं ना कहीं शुरुआत में थोड़ा सा एक जो Mahabharat के युद्ध के समय, स्टार्ट के समय, युद्ध की शुरुआत के समय जो आ, सीन था, ये कह सकते हैं कि उसका पहले थोड़ा वर्णन भगवद गीता के पहले अध्याय में है। उसके बाद फिर भगवान कृष्ण और अर्जुन का संवाद जो है वो शुरू हो जाता है। अगले श्लोक में, चौदहवें श्लोक में, अब यहाँ भगवान कृष्ण की एंट्री भगवद गीता में हो रही है, जो एक तरह से देखा जाए तो भगवद गीता के हीरो, भगवद गीता के नायक परम भगवान श्री कृष्ण हैं। तो चौदहवें श्लोक में उनकी एंट्री है कि दूसरी ओर से श्वेत घोड़ों द्वारा खींचे जाने वाले विशाल रथ पर आसीन कृष्ण और अर्जुन ने अपने अपने दिव्य शंख बजाए। यानी कि उस जमाने में युद्ध के समय शंख ध्वनि ये इंडिकेट करती थी कि we are ready for fight, let's start. तो उस हिसाब से जब भीष्म ने अपने शंख बजाए तो फिर अपोजिट जो उनके साथ पार्टीज थी उन सब ने भी बजाए, और फिर इधर से जो प्रमुख हैं वो हैं भगवान श्री कृष्ण, तो इन लोगों ने भी अपने अपने शंख बजाए। तो चलिए यहाँ तक लेते हैं इस वीडियो में, अगली वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे। और आप भी, मेरी प्रार्थना है, भगवद गीता की इन वीडियोस के प्रचार में मेरी मदद करें। कुछ नहीं करना है, सिंपल इन वीडियोस को आप किसी भी एक व्हाट्सएप ग्रुप पर फॉरवर्ड कीजिए। शायद कुछ और लोग भगवद गीता का ज्ञान लेना चाहें तो इन वीडियो से उनको एटलीस्ट इंस्पिरेशन मिलेगी, समझेंगे क्या है, थोड़ा ही मैं समझा पा रहा हूँ, और फिर बाद में वो शायद भगवद गीता खरीद के खुद भी पढ़ें, ऐसी मेरी अभिलाषा है। तो जो नंबर वीडियो पर दिया है उस पर व्हाट्सएप कीजिए, उससे जुड़िए, हमारी कम्युनिटी है, और आप दूसरे लोगों को भी ये वीडियो व्हाट्सएप पर प्लीज़ फॉरवर्ड करें। Thank you. Hare Krishna.